हेलो एवरीवन, चलिए आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी जो है हमारी सोया कीमा की रेसिपी, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो अब हम यहाँ पे बाउल लेंगे और उसमें हम सोयाबीन का चूरा डाल देंगे। सोयाबीन का चूरा अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है, आपको नहीं मिलता, तो आप सोयाबीन वड़िया को थोड़ी देर बॉईल करके उसको मिक्सी में ग्राइंड करके सोयाबीन का चूरा बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल दिया और गुनगुना पानी डालकर 10 मिनट तक रेस्ट पे छोड़ देंगे। और यहाँ पे हम कटे हुए प्याज ले लेंगे और यहाँ पे मैंने आधी शिमला मिर्च ली थी जिसको मैंने इस तरह से बारीक काट लिया है और एक ही टमाटर लिया है जिसको मैंने बारीक काट के लिया है और साथ ही दो यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची काट के ले ली है। चलिए अब हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम घी डाल देंगे और घी को हम हल्का सा गर्म होने देंगे। और घी हमारा गर्म हो चुका है। चलिए इसमें हम सबसे पहले हमारे बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे और प्याज डालकर प्याज को हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे और इसका हम हल्का सा कलर चेंज होने देंगे। तो दो मिनट तक इसको हम इस तरह से चलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। चलिए इसमें हम कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे और साथ ही इसमें हम कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और साथ ही इसमें हम कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। तो चला लेंगे अच्छी तरह से इनको अब हम और दो मिनट तक इसको हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो चलिए इसमें अब हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और साथ ही इसमें हम बिल्कुल थोड़ी सी काली मिर्ची डाल देंगे और सारे मसाले डालकर इसको हम अच्छी तरह से चला लेंगे और इस मसाले को हम मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक भूनने देंगे। ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाकर इसको हम इस तरह से मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा पककर तैयार हो चुका है। चलिए दस मिनट हो चुके हैं, प्लेट को हम हटा देंगे। और ये देखिए हमारा सोयाबीन का चूरा अच्छी तरह से फूल चुका है और ये देखिए ये अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो चुका है। तो चलिए अब हम यहाँ पे एक बाउल लेंगे और एक छन्नी लेंगे और सारा पानी इसमें से हम निकाल देंगे और पानी निकाल कर हाथों से ऊपर से अच्छी तरह से प्रेस करेंगे ताकि जब सारा पानी है इसमें से निकल जाए। तो चलिए इसको हम दो तीन बार टैप के नीचे या इसमें पानी डालकर अच्छी तरह से धो लेंगे। हाथों से इसको हम हल्का हल्का इस तरह से मसल लेंगे और मसलते हुए इसको हम थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे। तो चलिए इसमें से हम फिर से सारा पानी निकाल लेंगे। उसी तरह से हम एक बड़ा बाउल लेंगे और छन्नी लेंगे और इसमें डालकर सारा पानी हम निकाल देंगे और हाथों से अच्छी तरह से प्रेस करते हुए जो एक्स्ट्रा पानी है वो भी निकाल देंगे। और सारा पानी निकालने के बाद इसको हम इस तरह से हाथों पे ले लेंगे और अच्छी तरह से इसको हम दबा देंगे ताकि इसमें जो भी पानी बचा है वो इसमें से निकल जाए। तो इसी तरह से हाथों से दबाते हुए हम सारे चूरे में से पानी निकाल लेंगे।
तो चलिए अब हम इस चूरे को मसाले में डाल देंगे। सोयाबीन में काफ़ी मात्रा में प्रोटीन होता है और ये हड्डियों को भी मजबूत करता है, इसलिए हमें सोयाबीन को या सोयाबीन के चूरे को हफ्ते में दो या तीन बार ज़रूर बनाकर खाना चाहिए। तो चलिए इसको मैंने अच्छी तरह से मिला लिया। तो इसको हम थोड़ा सा और टेस्टी बनाएंगे। तो इसके लिए इसमें हम थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डाल देंगे और साथ ही इसमें हम थोड़ा सा मैगी मसाला डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा हम इसके गरम मसाला और डाल देंगे। और चलिए इसको हम एक बार फिर से चला लेंगे। तो ये लीजिए गर्मा गर्म हमारा सोया कीमा बनकर तैयार हो चुका है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप भी इसको मेरे इस तरीके से ट्राई ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों होप करती हूँ video अच्छी लगेगी। अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिए, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया, channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जल्दी जल्दी से आप भी इस Healthy recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। मिलते हैं अगले video में।